ईरानी गैंग के शातिर स्नैचर हुए गिरफ्तार। पुलिस ने जान जोखिम में डालकर की गिरफ्तारी। मुंबई के बोरीवली पश्चिम स्थित MHB पुलिस स्टेशन की हद में दिसंबर 2022 और जनवरी 2023 में ईरानी गैंग के आरोपियों ने तीन चैन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम दिया था। MHB पुलिस ने शातिर ईरानी गैंग के एक आरोपी मोहम्मद संगा जाकिर फरजत सैयद को ईरानी वाड़ी आम्बीवली कल्याण से गिरफ्तार कर लिया है। इस ईरानी गैंग के आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए बोरीवली पुलिस स्टेशन के डिटेक्शन अधिकारी और टीम, चारकोप पुलिस स्टेशन के डिटेक्शन अधिकारी और टीम, मालाड पुलिस स्टेशन के डिटेक्शन अधिकारी और टीम के साथ MHB पुलिस स्टेशन के डिटेक्शन अधिकारी और टीम ने 26 लोगों की टीम बनाकर दो एम्बुलेंस और दो प्राइवेट कार ले जाकर फिल्मी स्टाइल में जाल बिछाकर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी को गिरफ्तार करते समय पुलिस ने बताया कि रानीवाड़ी की महिलाएं पत्थरबाजी करने लगे, कुछ पुलिस वालों को पत्थर से चोट भी आई है, लेकिन पुलिस ने जान जोखिम में डालकर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
इतनी बार ट्राई करने के बाद भी वो नहीं मिल रहा था। और फिर हमारी टीम जब भी चार जनवरी को वहाँ पहुँचे तो हम हमने एक अलग ही वेश धारण किए थे। दो एम्बुलेंस और दो प्राइवेट कार हमने इसके लिए इस्तेमाल किया ताकि उन्हें शक न हो कि यहाँ पुलिस आए, क्योंकि अभी तक की हिस्ट्री में ऐसा रिकॉर्ड है कि वहाँ वो जो ईरानी बस्ती है अम्बोली में, वहाँ पुलिस जाने के बाद पुलिस के ऊपर अटैक हो जाता है। उनकी जो लेडीज़ है वो लेडीज़ आके आगे आती है और हमें पुलिस पे अटैक कर देते हैं। लेकिन हमारे सब डेलर ऑफिसर ने उनका मुकाबला करके चारों गाड़ी वहाँ से निकाले, रेलवे फाटक से वो बाहर आ गए। इस तरह से वो हमने आरोपी को पकड़े हैं।
आरोपी मोहम्मद संगा जाकिर फरजत सैयद के ऊपर मुंबई के अलग अलग पुलिस स्टेशनों में कुल 27 से ज्यादा चैन स्नैचिंग और फर्जी पुलिस बनकर ठगी करने के मामले दर्ज हैं। Metro Mumbai के लिए ज्योति यादव के साथ संवाददाता राहुल शुक्ला की रिपोर्ट।